हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी के इस सेशन में। इस सेशन में हम JAIIB का Indian economy which is an important component of JAIIB, उसका module C chapter 24 micro finance institutions, इस पर हमारे डिटेल डिस्कशन करेंगे on a particular topic that is RBI regulatory framework for the micro finance. तो this is a very important topic as far as the exam is concern, क्योंकि आरबीआई रेगुलेशंस से बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में आ जाते हैं। And this session is actually the part of our foundation series, जहाँ पर हम एक पर्टिकुलर टॉपिक को डिस्कस करते हैं which is important for the exam, और उस टॉपिक से किस तरह के एमसीक्यूज एग्जाम में आएंगे वो भी डिस्कस करते हैं, सो that आपको आइडिया लग जाए कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है एंड उससे कैसे एमसीक्यूज पूछे जा सकते हैं। Right, before moving ahead let me just remind you, if you are preparing for the JAIIB exam, then if uh, you need any guidance then definitely you should be considering our master course, जहां पर हम चारों के चारों जो कंपोनेंट्स हैं JAIIB exam के, I and IFS, AFM, PPB and RBWM, इन चारों को ही यहाँ पर कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करने का पूरा प्रयास करते हैं, जहाँ आपको मिल रहा है शॉर्ट वीडियोस, 15-15 मिनट्स के वीडियोस है। इस इन वीडियोस के थ्रू आप पूरा का पूरा सिलेबस जो है कवर करते हैं। इसके साथ साथ you are also getting the, जब आप वीडियोस देख लोगे then you need some practice, isn't it? तो चैप्टर वाइज क्विजेस आपको अवेलेबल हैं and some part of your portion अगर सिलेबस अगर हो गया है किसी भी पर्टिकुलर कंपोनेंट में तो आप फुल लेंथ मॉक टेस्ट देना चाहोगे तो फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी आपको यहाँ पे अवेलेबल कराए जा रहे हैं। Along with that we also have the short notes, जिससे आपकी रिविजन बिफोर द एग्जाम जो है शॉर्ट नोट्स होंगे तो आराम से आप रिवाइज कर सकते हो, that is also provided. And just before the exam अगर कुछ भी छूट जा रहा है तो रिविजन के लिए लाइव क्लासेस भी अवेलेबल है, okay, where you can directly interact with us and learn on the go. ठीक है, तो these are the things available here, link description में दिया हुआ है, फटाफट से आप इसे जो है अवेल कर सकते हैं। JAIIB 75 ये कोड यूज करने पर आपको 75% का डिस्काउंट मिल रहा है on this particular course, so hurry up. Okay, so here we will be discussing about the RBI का जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है, माइक्रो फाइनेंस लोन्स रिलेटेड 2022 में इससे रिलेटेड डायरेक्शंस आए थे। तो माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस पर काफ़ी डिटेल डिस्कशन हम कर चुके हैं। Now we are talking about this regulatory framework. So Reserve Bank of India is actually responsible for taking care of all of such kinds of lending. ठीक है, बैंक रिलेटेड ऑब्वियसली आरबीआई। तो आ, ये जो रेगुलेशंस लेकर आया है RBI, that is as per the banking regulation act section 21, 35A and 56 and RBI act के चैप्टर 3B के तहत and national housing bank act जो है उसके सेक्शन 32 के तहत ये सारे जो प्रोविजन है वो लेकर आया। The first part here is the definition of the micro finance loans. तो माइक्रो फाइनेंस लोन्स जो है उनको किस तरीके से डिफाइन किया गया है। सो, ये पूरा जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है इसमें कुछ ही चीज़ें like I would say are important for the exam, but एक आइडिया लगने के लिए we will be studying everything, but I would also highlight के क्या क्या एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और क्या क्या एग्जाम में पूछा गया है, क्या पूछा जा सकता है, राइट। तो first thing here, first and foremost very important of this entire जो फ्रेमवर्क है दैट इज दिस वन. ठीक है, कोलेटरल फ्री ये पर्टिकुलर माइक्रो फाइनेंस लोन्स का डिफाइन किया गया है एंड कहा गया है कि what is micro finance loan, it is basically a collateral free loan. ठीक है, आपको कोई भी कोलेटरल यहाँ पर रखने की जरूरत नहीं है so as to provide this particular loan. And किसको ये माइक्रो फाइनेंस लोन मिलेगा, because micro finance, micro means small amount of finance आपको दिया जा रहा है, तो उसके लिए ऑब्वियसली ये तो नहीं होगा ना कि आप बहुत बड़े धनाढ्य हो and you are getting a micro finance loan, you will not. तो the criteria is that the household जिसको भी ये लोन दिया जा रहा है उनका एनुअल इनकम तीन लाख रुपए से कम होना चाहिए। कितने से कम? Rupees three lakh, less than rupees three lakhs their annual income should be. This is the criteria. So annual income check करके उसके बेसिस पर ये किया जाता है। एंड यहाँ पर हाउस होल्ड जो डिफाइन किया गया है उसका मतलब इंडिविजुअल अलॉन्ग विथ फैमिली, ठीक है, इंडिविजुअल फैमिली यूनिट है, हस्बैंड वाइफ, उनके अनमैरिड चिल्ड्रन, इनको हाउस होल्ड माना गया है। मैरिड होंगे तो उनको नहीं इंक्लूड किया जाएगा। कंडीशंस काफ़ी इजी है यहाँ पर बिकॉज लोन कोई भी लियन यानी कि कोलेटरल वगैरह से लिंक नहीं है। रीपेमेंट की फ्लेक्सिबिलिटी है, uh, जैसा भी बोरोवर चाहता है उसके हिसाब से। और यहाँ हाउस होल्ड इनकम की असेसमेंट किस तरीके से की जा रही है, बोर्ड अप्रूव्ड पॉलिसी होगी उस बैंक की and then they will be assessing the household income on that basis only. इसके साथ साथ जो भी हाउस होल्ड इनकम इन्हें देखने को मिला है and other related information with respect to the loan and its repayment, ये बैंक्स को शेयर करना है with the credit information companies. Obviously वो शेयर करते हैं। रेगुलेटेड एंटिटी मैंडेटरीली सबमिट करना है information household income related to the credit information companies. ठीक है, हाउस होल्ड इनकम क्या है उसके बेसिस पे उनका एक क्रेडिट स्कोर टाइप का जो है बनाया जाएगा and that will help the credit information companies. Now loan repayment obligation जो है उस पर कुछ लिमिट है क्या, परसेंटेज ऑफ लोन, यानी कि uh, जो आर से have information on percentage of repayment of monthly loan obligations of a household as a percentage of monthly household income. तो इनके पास इंफॉर्मेशन होना चाहिए कि हाउस होल्ड इनकम का कितना परसेंटेज जो है मंथली लोन का रीपेमेंट uh, उन्हें करना है। लेट्स से मंथली वो थाउजेंड रुपीज़ कमा रहे हैं बट रीपेमेंट उन्हें टेन थाउजेंड रुपीज़ का करना है लोन का, तो how will they be able to pay that thing, है ना। तो ये रेशियो आपको देखनी है and again the same has to be shared with the C I Cs, credit information companies. Loan की प्राइसिंग किन किन चीज़ों पे डिपेंड करेगी, कॉस्ट ऑफ फंड्स क्या है, रिस्क प्रीमियम, मार्जिन, स्प्रेड कितना है, इन चीज़ों पे। और ये सारा कुछ आपको अपने fact sheet, loan related fact sheet में एंड वेबसाइट पे डिस्प्ले करना है ताकि सभी को पता हो। और बॉरोअर्स की तरफ किस तरह कंडक्ट होने चाहिए, फेयर फेयर प्रैक्टिसेस कोड दिया गया है जो हम पहले के सेशंस में डिस्कस कर चुके हैं। बोर्ड के अप्रूवल के बेसिस पर एंड आरबीआई गाइडलाइंस के बेसिस पर ये फेयर प्रैक्टिसेस होने चाहिए। फेयर प्रैक्टिसेस मेनली है कि बोरोअर अगर डिफॉल्ट का सिचुएशन वगैरह लग रहा है then you should not force the borrower to give the money back, ठीक है। और इसके अलावा एक क्राइटेरिया यहाँ पे दिया हुआ है क्वालिफाइंग एसेट का। तो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड कि अगर कोई बैंक जो है micro finance loans total loan में से कितना amount of loans micro finance loans दे सकता है और देना होगा, तो 75% तक का लोन जो है माइक्रो फाइनेंस लोन्स वो दे सकता है कोई particular financial institution, specifically bank. Now let's say एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि एनबीएफसी माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन नहीं है, तो ऐसे जो इंस्टीट्यूशंस है एनबीएफसी को माइक्रो फाइनेंस लोन देने नहीं दिया जाता, एक्सेप्ट एनबीएफसी माइक्रो फाइनेंस एमएफआई इस तरीके से स्पेसिफिकली डेजिग्नेटेड ना हो, ये लोन नहीं दे सकते, माइक्रो फाइनेंस लोन नहीं दे सकते इन जनरल। तो एनबीएफसी एमएफआई के अलावा बाकी लोग नहीं दे सकते। अगर बाकी लोग दे भी रहे, बाकी एनबीएफसी दे भी रहे हैं, the criteria was कि 10% only you can give, 10% of your total जो एसेट्स हैं वही दे सकते हैं। But right now the criteria has changed to 25%. Some uh, entity which is not NBFC microfinance institution, even then ten per, uh, 25% का लोन जो है वो माइक्रोफाइनेंस इंस्टीट्यूशंस को दे सकता है। तो criteria has been changed. Okay, so these is, this is the entire regulatory framework. Let us discuss a few questions. For the purposes of availing microfinance loans, annual household income कितना होना चाहिए? ठीक है, 1 lakh, 3, 6 या 10 lakh. So the answer is 3 lakhs. Okay, B will be the right answer. So this is the question that you have to answer. Please read the question. A microfinance institution which does not qualify as NBFC MFI can provide dash percentage of its total assets as microfinance loans. 10, 25, 75, 90%. Please drop the answer in the comment section. Let's see who gives the right answer. Thank you. If you have any other query, you can always let us know by dropping uh, uh, by calling at 8146207241 या फिर dropping a mail at hello at the rate edutap dot co dot in. Thank you so much. Have a nice day. Jai Hind.